नमबर टेन बंदिस बंदित बंदिस बंदित एमेजन प्राइम वीडियो की वेब सिरीज है सिरीज में राधे एक इंडियन क्लासिकल सिंगर रहता है फिर उसकी मुलाकार तमन्ना जो कि एक पॉप स्टार से होती है साथ में दोनों पार्टनर्सिप करके म्यूजिकल जर्नी स स्टार्ट करते हैं और फिर दोनों को प्यार हो जाता है लेकिन उनके अपॉजिट परस्नालिटीज और उनके आसपास के लोग उनकी म्यूजिकल पार्टनर्सिप और रोमैंटिक लाइफ में कॉम्प्लिकेशन्स क्रियेट करते हैं और इस वज़े से दोनों अलग हो जाते हैं दोनों अपने प्रॉब्लेम्स को सौट आउट करके साथ आते हैं या नहीं यही फिल्म की कहानी है अनंति पारी के निर्देशन में बनी इस वेप सीरीज में इडितिविक बॉमिक, स्रिया चौधरी और नसृदिन साह मुख्य किरदार में हैं इस सीरीज को प्रिटिक् हो जाता है कि अबिनास अपनी बेटी को वापस पाने के लिए लोगों का मरडर करे एक पिता अपनी बच्ची को बचाने के लिए किस हद तक जा सकता है यही इस सीरीज की कहानी है ब्रीद इन्टू दा सैडोज में अविसिक बच्चन और नित्या मेनन मुख्य किरदार में नंबर एट आश्रम आश्रम एम्मेक्सपेर की क्राइम थ्रिल वेब स्रीज है इस स्रीज में बौवी देवल को बावा निराले के क्यारेक्टर में दिखाया गया है बाबा निराले के पास भगतों की विसाल फॉज है बाबा के भकत उन्हें अंधों की तरह पूछते हैं लेकिन एक्च्वल में बाबा ड्रग्स, पॉलिटिक्स, रेप हर तरह के क्राइम करता है। सिरीज थोड़ी सी स्लो है लेकिन इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें दिखाया गया है कि कैसे एक आम इंसान जूटे ढोंगी बाबा के चंगुल में फस जाता है। स्पेसल उप्स, डिजनी प्लस हॉट स्टार की वेब सिरीज है। ये वेब सिरीज इंडियन इंटिलिजन्स द्वारा टेरिजन्स को रोकने के लिए कि एक आपरेशन से इंस्पार्ड है। इस सिरीज में केके मेनन ने एक रॉय जिन्ट का रोल प्ले किया है। वे टेरर अटैक्स को रोकने और अटैक्स के पीचे के मास्टर माइंड को पकरने के लिए एक सीक्रेट टाक्सपोर्स बनाते हैं। अगर आपने अभी तक ये वेब सिरीज नहीं देखिए तो आपको जरूर देखनी चाहिए। नमबर सिक्स, पंचायत। पंचायत की कहानी एक इंजिनियर के इर्दगर्द घूमती है जिसका सपना एक MNC में काम करने का है। लेकिन जौब की कमी उसे दूर के गौँ में ले जाती है जहां उसे गौँ के प्रधान के साथ पंचायत सचीव के रूप में काम करना होता है। इस सीरीज में दिखाये गया है कि कैसे एक लड़का गौँ के लाइफस्टैल में एज़ेस्ट करने की कोसिस करता है। साथ ही अपने काम के साथ साथ परहाई भी करता है ताकि वो वहां से निकल कर अपने MNC के सपने को पूरा कर सके। इस सीरीज की कहानी ओडियन्स द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद की गई थी। आप इसे Imagine Prime वीडियो पर देख सकते हैं। असूर की कहानी CBI की एक फॉरेंसिक एक्सपर्ट अर्षद वार्सी और उनके पास्ट के एरियर भूमती है। उन्होंने पास्ट में कुछ ऐसा किया होता है जिसकी वज़े से एक सीरियल फिलर उनके पीछे पर जाता है। अर्षद वर्सी वरुन सोपती इस सीरीज में लीड क्याक्टर्स प्ले करते हुए नज़र आएंगे। आप असूर वूट पर देख सकते हैं। नमबर 4 आरिया आरिया डिजनी प्लस होट स्टार की वेब सीरीज है। सुसमिता सेन ने इस सीरीज के साथ एक्शन में वापसी की और अपने पारफुल परफॉर्मेंस से सभी को चौका दिया था। इनफेक्ट ये वेब सीरीज 2020 की वन आफ तो मोस्ट ट्विटेड वेब सीरीज थी। दच वेब सीरीज पेनोजा से इंस्पारइड इस सीरीज में आरिया यानि की सुसमिता सेन एक लविंग वाइफ और दो बच्चों की बहुत ही प्यारी मा होती है। लेकिन फिर हालात कुछ ऐसे बन जाते हैं कि उसे मजबूरन अपनी इलीगल फैमिली बिजनेस को समालना पड़ता है। इस सीरीज में सुसमिता सेन के परफॉर्मेंस के अलावा नमीन दा, सिकंदर खेर और अंकुर भाटिया के एक्टिंग को भी काफी पसंद किया गया। नमबर थी पाताल लोक पाताल लोक अमेजन प्राइम वीडियो की वेब सीरीज है। इसे अनुसका सर्मा और उनके भाई करनिस सर्मा ने प्रोडियूस किया था। पाताल लोक को 2020 का बेश्ट क्राइम सो भी कहा जाता है। इस सीरीज में हाथी राम चौधरी नाम के एक कुलिसमैन को अपने केडियर में बड़े केस का इंतजार रहता है। ताकि उसे प्रोमोशन मिल सके। और फाइनली एक दिन उसे संजीब महरा एक हाई प्रोफाल जर्नलिस्ट की हत्या की साजिस का केस मिलता है। हाथी राम चौधरी के इंविस्टिकेशन में कई बड़े खुलासे होते हैं और कई बड़े नाम सामने आ जाते हैं। स्कैम 1992 स्टॉक ब्रोकर हर्सद महता की जीवन पर आधारित है। हर्सद महता को सेयर मार्केट का अमिता बच्चन भी कहा जाता था। हर्सद महता का नाम देश के सबसे बड़े गोटाले से जुरा था। जिसकी चर्चानी साल 1992 में सबके होसुरा दिये थे। इस सीरीज में परतीक गांधी, श्रिया धनवंतरी, सारी भास्मी, निखिल देवेदी और रजत कपूर ने मुख्य किरदार निभाए हैं। आप इस सीरीज को सोनी लिप पर देख सकते हैं। स्कैम 1992 को IMDV पर 9.5 रेटिंग के साथ टॉप पोजिशन मिली है। 1. मिर्जापूर सीजन 2 मिर्जापूर एक आक्शन क्राइम ट्रिल वेब स्रीज है। जब 2018 में मिर्जापूर सीजन 1 आई थी, तो किसी ने ये सोचा भी नहीं था कि पूरा देख सीजन 2 का इतनी बेसेब्री से इंतजार करेगा। ये पहली बार था जब किसी फिल्म से ज़्यादा किसी वेब स्रीज को लेकर फैंस इतनी ज़्यादा एक्साइटेव थे। दो साल के लंबे इंतजार के बाद फाइनली मिर्जापूर सीजन 2 अक्टोबर 23, 2020 को रिलीस कर दिया गया था। आप इसे Amazon Prime वीडियो पर देख सकते हैं अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें